Hello friends, welcome to our channel. आज हम लोग बात करने वाले हैं अगले हफ्ते के लिए तीन breakout stocks के बारे में। ये तीनों ही स्टॉक को आप अगले हफ्ते अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं और इसमें अपना पोजीशन बनाने का प्लान कर सकते हैं। चलिए आज के वीडियो में चलते हैं और देख लेते हैं हमारे आज के तीनों स्टॉक्स। आज का हमारा पहला स्टॉक है punjabnationalbank। अभी हम लोग चार्ट के वीकली टाइम फ्रेम में हैं और आप देख सकते हैं ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया है ये जोन स्टॉक के लिए एक इम्पोर्टेंट जोन था और काफ़ी समय के बाद करीब छः साल के बाद स्टॉक ने ये रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट दिया है। और यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हैं स्टॉक ने रिटेस्ट करके फिर से अपमूव भी देना चालू कर दिया है। और आप नोटिस कर सकते हैं आरएसआई भी कंटिन्यूअसली 60 के ऊपर ही चल रहा है और अभी भी ये अपवर्ड ही जा रहा है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि स्टॉक में अभी स्ट्रेंथ बहुत अच्छा है। चलिए स्टॉक को एक बार अभी डेली टाइम फ्रेम में देख लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्रेकआउट के बाद स्टॉक इस जोन में कुछ समय के लिए कंसोलिडेट कर रहा था। यहाँ पे जो नया हमारे लिए रेजिस्टेंस क्रिएट हुआ अभी उसको भी बहुत ही अच्छे कैंडल के साथ यहाँ पे ब्रेकआउट कर लिया है और फिर से उसी लेवल को सपोर्ट लेके स्टॉक अभी फिर से कंसोलिडेट कर रहा है। यहाँ पे हम लोग अगर आरएसआई का भी देखें तो आरएसआई पहले थोड़ा नीचे आया था, लेकिन उसके बाद 40 के ऊपर सपोर्ट लेके धीरे-धीरे ऊपर जा रहा है। मतलब हम बोल सकते हैं कि स्टॉक यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। तो ये सब रीज़न हमको कन्विंस कर रहे हैं कि स्टॉक में अभी एक अपमूव आ सकता है। अभी चलिए बात कर लेते हैं कि स्टॉक में हम लोग अपनी एंट्री कैसे प्लान करें। यहाँ पे मुझे अगर अपनी एंट्री बनानी हो तो मैं लास्ट कैंडल का हाई ब्रेक होने पे मैं अपनी एंट्री प्लान करूंगी करीब 138 के लेवल पे। तो पहले टारगेट के लिए हम लोग ये जो स्विंग बन रहा है इसके डेप्थ को कंसिडर करेंगे। इसको हम लोग ये रेजिस्टेंस के ऊपर अगर प्लॉट करेंगे तो हमको हमारा पहला टारगेट मिल जाएगा करीब 150 के लेवल पे। तो यहाँ पे हमारा टारगेट करीब 9-10% का बन रहा है। ये टारगेट के लिए मैं अपना स्टॉप लॉस जो है ये सपोर्ट जोन के थोड़ा सा नीचे प्लान करूंगी करीब 130 के आसपास। यहाँ पे करीब 5% के रिस्क के सामने हमको करीब 10% का रिवार्ड दिख रहा है, जो कि वन इस टू टू का रेशियो बन रहा है। ये तो हो गया हमारा शॉर्ट टर्म टारगेट के लिए प्लान। कोई अगर इसको थोड़ा सा लॉन्ग टर्म प्लान कर रहे हैं, पोजिशनल प्लान कर रहे हैं, तो उसके लिए भी चेक कर लेते हैं। उसके लिए हम लोग चार्ट को एक बार फिर से वीकली टाइम फ्रेम में देख लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो हमारा जोन ड्रॉ किया हुआ है इसके नीचे एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बन रही है। अगर इसके डेप्थ को हम लोग कंसिडर करेंगे तो यहाँ पे हम लोग को हमारा पोजिशनल टारगेट मिल जाएगा और ये करीब 35-40% का एक टारगेट बन सकता है। और इसके लिए हमारा जो स्टॉप लॉस है, यहाँ पे मेरा जो स्टॉप लॉस है वो दो तरीके का होगा। मैं अपना पहला स्टॉप लॉस यही कैंडल के लास्ट कैंडल के नीचे रखूंगी, क्योंकि ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल है जो कि करीब 123 के आसपास रहता है। और दूसरा मेरा स्टॉप लॉस ये जो स्विंग बन रहा है इसके नीचे होगा अराउंड 110 115 के आसपास। हमारा आज का दूसरा स्टॉक है श्रीराम फाइनेंस। पहले हम लोग स्टॉक को एक बार वीकली टाइम फ्रेम में देख लेते हैं। आप देख सकते हैं स्टॉक जो है अप ट्रेंड में है और हमेशा ही ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। बीच में थोड़ा बहुत करेक्शन आया है, लेकिन most of the time stock all time high पे ही चल रहा है। अभी यहाँ पे आप लास्ट मई के बाद आप ये रैली को नोटिस करें, आप देख सकते हैं स्टॉक कंटिन्यूअस अपवर्ड मूव कर रहा है, ऑल टाइम हाई पे ही चल रहा है और यहाँ पे वॉल्यूम एक्टिविटी भी बहुत अच्छी दिख रही है। और यहाँ पे स्टॉक थोड़ी देर कंसोलिडेट किया है और ये जो मैंने जोन ड्रॉ किया अभी, ये जोन रेजिस्टेंस था और यहाँ से स्टॉक में अभी ब्रेकआउट आ चुका है। अभी चलिए थोड़ा डेली टाइम फ्रेम में देख लेते हैं। देखिए ये टाइम फ्रेम में हमने जो यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन ड्रॉ किया था ये क्लियरली समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टॉक ने ये रेजिस्टेंस जोन से ब्रेकआउट कर लिया है, लेकिन इसके बाद अगले ही दिन स्टॉक में थोड़ा सा करेक्शन आया क्योंकि सेलर ने इसको फिर से नीचे पुश करने की कोशिश की, लेकिन इसको इस लेवल के नीचे नहीं ले जा पाए और स्टॉक फिर से यहाँ से ऊपर की तरफ चला गया। तो हम मान सकते हैं कि यहाँ पे स्टॉक को एक अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। तो इस केस में हम लोग यहाँ पे अपना एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो चलिए स्टॉक में एंट्री कैसे प्लान करें वो बात कर लेते हैं। यहाँ पे ये जो रेड कैंडल आपको दिख रहा है, इसका हाई अगर ब्रेक होता है करीब 2573 के लेवल पे, तो ही मैं यहाँ पे अपना एंट्री प्लान करूँगी। क्यों? क्योंकि मुझे लग रहा है कि यहाँ पे सेलर थोड़े हावी हो सकते हैं। तो हम लोग हमेशा ही कोशिश करेंगे हम अपनी जो ट्रेड प्लान करें वो इस हाई के ब्रेक होने के बाद ही करें। उस केस में तो मैं अपने पहले टारगेट के लिए ये स्विंग का डेप्थ को कंसिडर करूंगी और ये रेंज जो है इसको मैं अपने रेजिस्टेंस के ऊपर प्लॉट करूंगी। तो यहाँ पे मुझे एक टारगेट मिल जाएगा करीब 2723 के लेवल पे, जो कि अराउंड 5-6% का होता है।
और मेरा स्टॉप लॉस 2450 के आसपास का होगा। और आप अगर इसको पोजिशनल प्लान कर रहे हैं तो आप इसको थोड़ा सा लॉन्गर व्यू में रखें, क्योंकि स्टॉक अभी जो है निफ्टी फिफ्टी में आ गया है यूपीएल को रिप्लेस करके और अभी ऑल टाइम हाई पे भी चल रहा है, तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा टारगेट आगे बन सकता है। अगर आप पोजिशनल प्लान कर रहे हैं तो अराउंड 2250 के नीचे आप अपना स्टॉप लॉस लगा के आप अपने लॉन्गर टारगेट के लिए वेट कर सकते हैं। तो चलिए हमारे तीसरे स्टॉक पे चलते हैं। आज का हमारा तीसरा स्टॉक है ICICI Pru life insurance. अभी हम लोग चार्ट के वीकली टाइम फ्रेम में हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न बन रहा है। यहाँ पे देखिए ये हो गया लेफ्ट शोल्डर, ये हेड और ये राइट शोल्डर बन रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टॉक में ब्रेकआउट होके रिटेस्ट भी हो गया है। अभी चार्ट को डेली टाइम फ्रेम में देख लेते हैं। ये जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का कैंडल है इसका हाई अगर ब्रेक होता है करीब 630 के लेवल का, तो मैं यहाँ पे अपना एंट्री प्लान करूँगी और मैं अपना पहला टारगेट के लिए ये जो छोटा सा स्विंग है इसका डेप्थ को मैं कंसिडर करूँगी। इसको हम हमारे रेजिस्टेंस के ऊपर प्लॉट करेंगे तो करीब 660 के लेवल पे मुझे मेरा शॉर्ट टर्म का टारगेट मिल जाएगा, जो कि करीब पाँच परसेंट का बन रहा है। और स्टॉप लॉस ये जो सपोर्ट है इसके थोड़ा नीचे हो सकता है अराउंड 600 के आसपास। अगर मैं यहाँ पे पोजिशनल टारगेट प्लान करूँगी उसके लिए थोड़ा सा हम लोग वीकली चार्ट में वापस चलेंगे, तो मैं अपने पहले पोजिशनल टारगेट के लिए ये शोल्डर का डेप्थ को कंसिडर करूँगी और इसको मैं अपने रेजिस्टेंस के ऊपर प्लॉट करूँगी। तो मेरा पहला टारगेट अराउंड 730 के लेवल का रहेगा और दूसरा टारगेट के लिए मैं ये हेड का डेप्थ को कंसिडर करूँगी और इसको मैं रेजिस्टेंस के ऊपर अगर प्लॉट करूँगी तो मुझे 824 825 के आसपास का एक लेवल मिल जाएगा। यहाँ पे मेरा दो टारगेट है, उस हिसाब से मेरा स्टॉप लॉस भी दो रहेगा। मेरा जो पहला टारगेट है जहाँ पे हम लोगों ने शोल्डर के डेप्थ को कंसिडर किया था, उस केस में मेरा स्टॉप लॉस जो है 580 के आसपास रहेगा। और जो मेरा दूसरा टारगेट था जहाँ पे हम लोगों ने हेड के डेप्थ को कंसिडर किया था, उस केस में मेरा स्टॉप लॉस जो है ये 540 545 के नीचे हो जाएगा। अभी हम लोग अगर रिस्क रिवार्ड मेजर करें, हमारा पहला पोजिशनल टारगेट के लिए करीब 6% के रिस्क के सामने हमको 16-17% का रिवार्ड मिल सकता है और हमारे दूसरे पोजिशनल टारगेट के लिए करीब 12% के रिस्क के सामने हमको तीस परसेंट का रिवार्ड बन सकता है। और हमेशा ही ध्यान में रखें कि मैंने यहाँ पे जो भी डिस्कस किया है ये कम्प्लीटली मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, कोई भी बाइंग या सेलिंग की सजेशन नहीं है। आप कोई भी अपनी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने एडवाइज़र से बात कर लें या फिर अपना खुद का एनालिसिस खुद कर लें। आपको हमारा एनालिसिस कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जो नए सब्सक्राइबर हैं, अगर आप ऐसा ही कंटेंट अपने फीड में देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ऐसे ही शॉर्ट और सिंपल एनालिसिस लेके हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you.